हेलो एवरिवन संसाधन के रूप में लोग या मनुश्य स्वय में एक संसाधन है यह टोपिक है आज की इस वीडियो का तो मनुश्य स्वय में एक संसाधन है क्यों है संसाधन इस बारे में हम जानेंगे इसमें कुछ कोश्चन्स मैंने स्लेक्टेड कोश्चन्स लिये हैं जो वो वस्त्वे हैं जो हम प्रते दिन प्रियोग में लाते हैं, जो हमारे लिए मुल्यवान हैं, क्यों है मुल्यवान, क्योंकि उनके बिना हम प्राजीवन नहीं चला सकते, तो संसाधन से रिलेटेड ये वीडियो में हम जानेंगे कि मनुश्य कैसे संसाधन बन गया है, ठीक ह लेकिन इससे पहले अगर मेरी वीडियो अपको अच्छी लगे तो प्लीज शेर और सब्सक्राइम आई चैनल तो स्टार्ट करते हैं इसकी वीडियो इसमें पहला क्वेशन मैंने यही लिखा है कि संसाधन के रूप में लोग से क्या आरत है क्या तातप्रिया है किसी भी देस्क में उत्पादन कोशल या समताओं में जो लोग करिय करती हैं उनकी करिय समता या कोशलता ही संसाधन बन जाती है क्योंकि अगर मनुश्य कुसल और इस योग्यता के साथ साथ अक्षम नहीं है किसी काम के करने में तो संसादन जो بाकी संसादन है वो वेरत बेकार है इस दर्ती पर ठीक है जैसे परकृतिएं ने हमें बहुत सारी चीजे दी है अभीज एभी वरत्मान जो फिलाल चल रहा है जैसे सूरिय उरजा का यह हमने यूज करना सीख लिया है पन उरजा का तो ये सारे सब चीजे कैसी संभव वोपाई हैं मनुश्य की कोसंता के द्वारा ही इसलिए मनुश्य स्वयम एक संसाधन है नेक्स लेते हैं मानो पुझी निर्मान का क्या आर्थ है कि मानो पुझी का निर्मान कैसे होता है मानव संसाधन को ये क्लियर हो गया है कि मुने शेक स्वेम संसाधन है तो इसको और अधिक कैसे युग्य बनाए जा सकता है शिक्षा और स्वास्ते के कारण और विक्षित करना ही मानव पूंजी निर्मान है नेक्स कुश्चिन है जैसे कौन सा संसाधन अन्य सभी संसाधनों से स्रेष्ट है अन्य सभी संसाधन लकड़ी वन पेड़ पोदे जीव जनती इन सब को उपयोग में लाने का काम किसका है मुनिश्य का तो एक मुनिश्य जो है वो सभी संसाधनों से स्रेष्ट है किसके निव निवेज करने से शिक्षा और चिकित्षा में निवेज करने से नेक्स कोशिन है जैसे क्रिया क्लापो को किन तीन प्रमुक शेत्रों में बाटा गया है अर्थवैस्ता में जो भी हम करिया करते हैं तो इसको तीन शेत्रों में बाटते हैं तो कौन कौन से क्रिया करते हम जैसे जैसे कि प्रिथमिक क्रिया में क्या सामिल है तो प्राथमिक क्रिया में क्या सामिल है क्रिशी वानेकी पसुपालन मच्यपालन मुर्गी पालन वे खनन क्या सामिल है क्रिशी करना पश्वों को पालना मच्छियों को पालना मुर्गी पालन करना वे खान खोद के जमीन से जैस चेत्र है जहां पर प्रकरती से मिली वी जीजे हैं उनका यूं का यूं यूज करते हैं तो प्रात्मिक चेत्र के लागता है अब द्वीतिक चेत्र में क्या समयलित है जो प्रात्मिक चेत्र में हमने वस्तू का उत्पद्न किया है उन वस्तू से आगे और चीजें बनाना ही दृतिक चेत्र है तो इसमें है मेंली जैसे की निर्मान करिये वे उत्थनखनन करिया जैसे गेहुं से डबल रोटी बनाना ब्रेड बनाना इत्यादी गन्ने से चीनी बनाना ठीक है नेक्स है तृतिक चेत्र में किन चीजों को शामिल किया गया है तो कौन-कौन सी चीजी है जैसे पहली में तो वस्तुविया में प्रात्मिक शेत्र में प्रकरती द्वारा प्रदर्थ है उनका यूगा यूज करना हम सीखते हैं दूसरी में उन्ही चीजों से हम और आगे चीजे बनाती हैं और तीसरी में क्या होता है कि यहाँ पे हम अपनी खुद की सेवाई लोगो को दे रहे होती है मनुश्य जसे व्यक्त पार करना प्रिवें संचार बेंकिंग विमा श्क्षा श्वास्वाई प्रदर्थ हैं त्थी Angkor में जैसे एक अध्यापक ने श्वाई लोगों को देता है और इसी तुरवाटर में भी अपनी शेवाई हैं वह लोगों को दे रहे इदर उदर का वर्मन करा के तिक है अब आर्थिक क्रियाई जो हमने ये सारी क्रियाई पढ़ ली जैसे कि प्राथ में द्वितिक त्रितिक तो ये सारी क्रियाई कौन सी क्रियाई है आर्थिक क्रियाई ये कहा किसे जाता है जिन करियों को करने से उत्पादन होता है तिक है क् इन करियों को करने से उत्पादन होता है वे रस्ट्रियाई में मुल्य वर्थी होती है क्या होती है रस्ट्रियाई में मुल्य वर्थी तो इसी को हम क्या कहते हैं आर्थिक क्रियाई ये डिस्कॉसन हो चुका है नेक्स एक बजार वे गेर बजार क्रियाई कौन सी होती है कौन सी जो लाब के उदिस्चे से और गेर वजार जो स्विम के उबबो के लिए जैसे कि एक एक किसान का अपने घर मुंद को पालना किसलिए पा ले जाते हैं दुख्दुध पादन के लिए अपने घर के लोगों के लिए दूद दोरगी का उबो करने के लिए ठीक है तो ये हैं गैर बजार किरिया हैं उसी तरह से ग्रहने का गर में काम करना भी गैर बजार किरिया है जन संख्या की गुनवत्ता किस पर निर्वर करती है तो जन संख्या की गुनवत्ता निर्वर करेगी शाक्षरता धर यानि की जन संख् पर अगर देश की लोग स्वस्त रहेंगे तो देश के विकास में योगदान देंगे देश के लोगों द्वारा प्राप्त कोशल निर्मान में और जो विशेक्षा के द्वारा कोशल है उसको और ज्यादा बड़ावा देना उसका निर्मान करना ही क्या है कोशल निर्मान प्राप्त कोशल निर्मान पर ठीक है तो इस में भी हम नेक्स कोशिन है जैसे किस जन संख्या को प्रिसंपत्ति माना गया है तो कौन सी जन संख्या प्रिसंपत्ति मानी गई है साकस और और स्वस्त जन संख्या को प्रिसंपत्ति माना गया है पहली पंच वर्षी जनमे शिक्षा पर कितना हो गया तो यह गया अब देश में जब देश अजाद हुआ तो सक्षरता दर कितनी थी कितने परतिशत लोग पुड़े लिखे थे यह थे 18 परतिशत और 2001 में बढ़कर यह दर कितनी हो गई 65 परतिशत ठीक है देखो कितने गुनावर्दी हुई है सर्फ श्विक्षा वियान कब में क्यों चलाया गया तो यह चलाया था 2010 में और किसलिए 6-14 वरस्त के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा के लिए जो बहुत ही जरूरी माना सरकार ने नेक्स बच्चों की उपस्तिती स्कूल में बढ़ाने के लिए और पोशन में सुधार के लिए क्या शुरू की बच्चों का पोशन होता रही अच्छी तरह से तो ये शुरू की गई थी दोपैर के बोजन की योजना क्या शुरू की गई दो 24 प्रतिशत रही है नेक्स से किसी भी फर्म का मुख है उदेश्य क्या होता है किसी भी फर्म कोई भी फर्म होती है तो उसका उदेश्य क्या होता है अधिक से अधिक लाब कमाना ठीक है नेक्स कोशिन है किसी भी देश की जन सिंग्या में कितनी किसकी प्रात्मिक्ता होने चा सेवा की 2000 में जीवन परताश्या कितनी थी कि जीवन परताश्या का मतलब है next question मैंने इसी से लिया है 64 वरस थी और इसका आरथ है कि जीवन की अनमानित आयूँ ठीक है क्या है जीवन इनकी अन्माने दयु जनमदर वे मिर्तिवु दर का क्या रहत हैं जनमदर तो वह दर है जी की एक वर्рыž में 1000 के पीछी जनम नोए वाले सिशोगी सेंख्या ठीक है और मिर्तिवु दर क्या है तो सबसे च्यादा जो हैं च्यार राज्जे हैं जिसे करनाटक अंदर पतेश तमीन लाड़ू है महाराश्च में अके लिए करने के लिए लोगों को कोई काम न मिले कोई रोजगारी कहते हैं नेक्स है जैसे श्रम जीवी जिन संख्या में कौन सा व्रग आता है तो इससे जिन संख्या में आता है 15-69 वर्ष वाड़ा वर्ग जिसको सरम जीवी कहा गया है 15-69 नियवन से फिटें तक जैसे आगे तो वो काम करने योग्या नहीं होते हैं इसी तरह से 69 से बादवाड़ा वरग है व्रद वरग जिसमें जो स्वेम भी योग्या नहीं होते कि काम कर सकें तो जन संक्या का सबसे श्रम जीवी वरग इसी को का जाता है तो यह थे 9th क्लास के अंसे आर्टी से रिलेटीड व्रग जो बहुत इंपोर्टन है यह लाक मैं वीडियो प्लीज शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक्स पर वाचिंगी वीडियो